हलो गाइस कैसे हैं आप सब आई होब आप सब थीव होंगे तो चलिए आज मैं एक नए वीडियो के साथ आई हूँ और ये वीडियो है एक मेकप लूप मैंने क्रियेट करिया छो सिर्फ मैं ये शूट के लिए किया तो आप लोग देखिए एक कभी-कभी ना हम लोगों को जो प्रेक्टिस करना है तो मैंने इसके उपर प्रेक्टिस किया के ऐसे लूब क्रियेट करने में कैसे होगा तो इसलिए मैंने यह किया जो लोग नए हैं मुझे नहीं चानते मैं हूं अजली और इस चैनल है अजली स्थाच मैं ऐसा वीडियो अपलोड करती हूं अब लोग मेरे साथ रहिए और देखते रहिए पूरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक स्यार किजिए नहीं हो तो सब्सक्राइब करके रखिए तो चलिए मैं पहले क्लीन से शुरू कर रही हूं आज मैं क्लीन से शुरू कर रही हूं और यहां पे क्लीन करने के बाद मैं यहां पे टोनार एपलाई कर रही हूं यह गूड वाइव का जो टीटी टोनार है वो मैं एपलाई कर रही हूं बहुत ही आच्छा है तो आप लोग कर सकते हो इसको तो जो जो प्रोड़क्त हम लो absorb हो तो बहुत अच्छा result आएगा और यहां पे मैं यहां पे आज मैं जो moisturizer apply किया वो है PAC का spot light यहां पे मैं कालर बर का silicon primer apply कर रही हूँ यह सामर के time इसलिए तो उसके बाद उसको भी मैं अच्छी तरह से absorb करने दिया और उसके बाद मैं dharma से color लेके उसका जो skin tone है उसे एक tone मैं dark color लेके मैं पहले apply कर रही हूँ और उसके बाद इसका एक resin है oxidize नहीं होगा एक setup dark लगाओ तो तो मैं आज glossy effect देने के लिए यहां पे नाइका का मैं stock cream apply कर रही हूँ जहां जहां highlight point है वहां पे मैं अच्छी तरह से इसको apply कर रही हूँ तो चलिए अब लोग पूरा video intact देखते रहिए और अच्छा लगे तो मतलब water resistant makeup करने के लिए भी यह भी यूज कर सकते हूँ बहुत ही आच्छा आएगा मतलब इसका result तो देखिए आभी में दो पाला लिया एक टोन dark और एक टोन इसलिए मैं apply किया और उसके बाद में अच्छी तरह से इसको ब्लेंड करूंगी तो देखिए blending बहुत अच्छा होता है मतलब बहुत अच्छा तर्किया आपको blending करना है अच्छा blending हो तो मेकब लूप कहते अच्छा हाता है तो देखिए इस तरह मैं यह किक साइट पहले apply किया और उसके बाद मैं दूसरी साइट apply करूंगी क्यूंकि यह जो सामार का जो मेकब होता है इसे फाउंडेशन थोड़ा सा मतलब ड्राइ होता है ता ड्राइ मतलब फा इसलिए मैं एक एक करके जगा जिसके उपर मैंने लगाया उहां पे मैं पहले अच्छी तरह से ब्लेंड किया उसके बाद मैं दूसरी जगा लगाया यहां पे मैं क्रीम हाइलाइट मतलब साड़ी क्रीम कॉंटूर को मैं apply कर रही हूं क्रीम कॉंटूर मैं इसलिए लगा रही हूं क्योंकि मेरा जो मेक अप लूग है यह थोरा सा ग्लैम लूग दिखाना है तो इसलिए मैंने यह किया और उसके बाद मैं highlight zone पे concealer मतलब जो उसका skin tone है उससे एक tone मैं bright light tone लेके मैंने highlight zone पे highlight किया और उसके बाद फीर से इसको अच्छी तरह से आपको blend करना है blend करने के बाद आपको पूरा जो प्रोसेस है वो करना है blending बहुत ही अच्छा है मतलब हो तो make up बहुत अच्छा होता है blending बहुत जरूरी होता है make up के लिए जो भी oi make up बोलो या face make up हो सुब कुछ के लिए आपको अच्छी तरह से blend करना है और यहां पे मैं अच्छी तरह से लॉग करूंगी जो जो product मैं अभी तक use किया उसको अच्छी तरह से मैं लॉग कर रही हूं क्योंकि यह हमार make up है आप लोग जानते होंगे कि इस हमार make up के लिए यह जो breaking process होता है बहुत important process होता है तो मैं अच्छी तरह से ऐसे कर रही हूं और यहां पे देखिए जहां पे मैं cream blush लगाया वहां पे मैं जो settings जो powder है वो मैं नहीं लगाया शेट करने के लिए क्योंकि उहां पे मुझे powder contour मैं बाद में फिर से use करूंगी इसलिए मैं उसको powder से नहीं लॉक किया वो मैं powder blast से ही करूंगी इसलिए तो यहां पे मैं अभी eyebrow को define कर रही हूं एक concealer के मदद से और यहां पे मैं एक बात बोलना चाहती हूं आज का जो मेरा model है इसको ना eyebrow बना नहीं बनाया और face पे इसका जो facial hair है बहुत ज़्यादा है बट उस उस पे ही मैं अच्छी तरह से make up किया और बहुत अच्छा लूक आया केमरे में कैसा आएगा मुझे पता नहीं अभी देखिए eye makeup हो गया है तो थोड़ा सा मैंने clipping यहां पे ली तो चलिए यहां पे मैं अभी जो है eye makeup आज मैं यहां पे मैं contour कर रही हूं cream को नहीं cream मैंने पहले लगाया और यहां पे मैं अभी powder से कर रही हूं eye makeup जो है आज मैंने एक black smokey eye किया क्यूंकि जो outfit है उसके हिसाब से मैंने किया मुझे एक glam look दिखाना है तो इसलिए और यहां पे मैं देखिए अभी highlight को apply कर रही हूं highlight zone पे बहुत अच्छी तरह से मैंने यह सब किया धीरे-धीरे किया क्यूंकि देखिए यह जो model है suit है इसलिए कभी कभी real client के उपर आपको इतना time नहीं मिलता है इसलिए model के उपर आप makeup करो तो आपको अच्छी तरह से practice होता है कि कहां कहां क्या क्या अच्छी तरह से apply करना है तो जो real client होता है न वो इतना ज्यादा time हम लोगों को नहीं देते है तो यहां पे मैं highlight लगा रही हूं highlighter यह बहुत ही अच्छी तरह से हलके हाथों से इसको लगा के blend कर रही हूं अब देखिए जो जो product हम लोगी apply करते है उसको अच्छी तरह से blending करना है तो देखिए इस तरह मैंने अच्छी तरह से blend किया पूरा जो जो मैंने product apply किया यहां पे मुझे जो blush है ना cream powder blush कम दीख रहा त मैंने उस मैंने बाद में फीर से एक बार मैंने apply कर रही हूँ यहां पे तो देखिए हिया style और jewelry dress पहनने के बाद हम आई है lipstick पे lipstick मैं last में apply कर रही हूँ यह जो jewelry अब देख रही है मोथी का जो jewelry है यह मैंने खुद बनाई है मतलब shoot करने से पहले मैंने पूरा बनाया हम लोगों ने मिलके मेरा star model सब एक साथ मिलके हम लोग बनाया तो देखिए this is final look here मैं आज unicorn एक hairstyle बनाया और smoky eye के साथ इस look कैसा आया आप लोग जुरूर comment कीजिएगा अच्छा लगे तो like कीजिए okay bye मिलती हूं next video में तब तक के लिए take care आप खुद खुश रही है